आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है two thin lenses when in contact produce a combination of power 10 diopters. When they are 0.25 meter apart the power reduces to 6 diopter. The focal length of the lenses are, ठीक है, देखो क्या हो रहा है कि दो लेंस जब कांटेक्ट में है तो उनकी पावर है कॉम्बिनेशन की, वो क्या है 10 diopters, यानी कि P1 प्लस P2 है वो है 10 diopters, ठीक है। और जब वो 0.25 मीटर अपार्ट है तो पावर 6 diopters हो गई, यानी कि देखो जब डी डिस्टेंस पे रख देते हैं दो लेंसेज को, ठीक है, ये सपोज पहला लेंस है दूसरा लेंस है, इन दोनों के बीच का सेपरेशन डी है, तो क्या होती है power P1 plus P2 minus D P1 P2, यही होती है। ये तो लिखूंगा P1 plus P2 minus 0.25 P1 P2 is equals to 6 आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ P1 P2 की वैल्यू 10 पुट करता हूँ तो आ जाएगा 10 और ये 6 इधर आ जाएगा तो माइनस सिक्स अपॉन 0.25, उसकी वैल्यू क्या इसकी आ जाए बराबर आएगी P1 P2 के, यानी कि P1 P2 जो आएगा वो कितना आ जाएगा देखो 4 अपॉन 0.25, ठीक है, 4 अपॉन 0.25, तो ये आ जाएगा 16 मीटर इनवर्स स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब हमें बोला गया है कि focal length of lens हमें फाइंड करनी है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं P1 माइनस P2 की, तो उसको मैं लिख सकता हूं under root P1 plus P2 का square minus four P1 P2, यही बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यूज पुट करता हूँ मैं P1 प्लस P2 की, तो देखो क्या आएगा, P1 और P2 की वैल्यू पुट करूंगा तो P1 प्लस P2 है 10, तो 10 का square minus four P1 P2 है 16, ठीक है। अब यहाँ से लिख सकता हूँ मैं under root hundred minus sixty four, यानी कि अंडर रूट थर्टी सिक्स, तो आ गया छः के बराबर, यानी कि P1 माइनस P2 क्या आ गया 6 आ गया अपने पास में। और P1 प्लस P2 है वो है 10 के बराबर, तो इसका मतलब दोनों का अगर ऐड करूंगा तो P1 आ जाएगा आपके पास में 8 और P2 कितना आ जाएगा 8 माइनस सिक्स यानी कि 2। अब देखो focal length अगर मुझे पूछी गई है कि focal length of the lenses, तो focal length क्या होती है, focal length होती है आपके पास में पावर होती है 1 अपॉन focal length के बराबर, तो दिस इम्प्लाइज focal length बन जाएगी 1 अपॉन पावर, यानी कि पहले की focal length की अगर मैं बात करूं P1 की तो आ जाएगी 1 अपॉन एट और F2 की बात करूं तो वो आ जाएगी 1 अपॉन टू, ठीक है। तो ये बन जाएगी 0.50 मीटर और ये बन जाएगी 1 अपॉन एट मीटर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।